आपने जब उठाया था जी तब इसने क्या हुआ ship आ आपको किस तरीके से ढ़राने की कोशिक की है अ अर्य कैंसर को आपने क्या लिखा ताSP लिए इसी मच चैनिम्धीआ है कि मैं तना हलाल होनी के बारे में तो मैं सवाल ही सवाल था मेरा मैं इतना समझ रहा था कि डैरेक कोई स्केट्मेंट देने के बजाए सवाल करना चाहिए और वो सवालत ऐसे थे जवाब नहीं था नोगों के वाश कोई जवाब भी बताएंगे आप मैं आप पोस्टे बेच देता हूं जो कोस्ट मेरी हो जो कर आप बहुत जादा डेटेल आप मुझे भी नहीं आदे वह बहुत मसला पुराना हुगा आप समरी वे में बोल दीजिए शरही एद्बार से मैंने यह सवाल उठाया था कि पहली बाद तो लोग बोल रहे थे कि हम लोग किसी को अपना पार्टनर ही बनाते हैं मतलब मैंने बता है बोला था यह कि भई पार्टनर बना रहे तो शेर होल्डर कहा है मतलब आप उसको शे मतलब क्या होते है जो खरीद रहेतों इसको भी नहीं पता है कि यूट का मतलब क्या होते हैं तो सरीच में मैं ca आपको पता ही नहीं कि पूँने का मामला तो ऐसा है कि उसको आप फरीद रहें तो आपको डिलीवर करना पड़ेगा सामने वाले बिल्कुल सही और भी बहुत सारी बाते जैसे वो लोग बोरे थे आप लोग भाना से सोड़ा ले ते हैं तो इसना जितने का टान ओवर बता रहे थे घाना में इतना सोमाई निकलता है यह तो यह आप में वोला था या मैंने फेस्बुक पे लिखा था जाद दार शोसल मेडिया पर लिखा चाहिए अचाहा था युनित मतलब क्या था मालूम है युनित यह था कि भाई आप आपका एक लाग का सोना आपने हमसे खरीद लिया और हमको ट्रेडिंग करने के लिए थिया तो लेकिंग का सोना किसना घ्राम कर यह सबसे परीदी बात है आपने लोग कैसे मालूम अपने को कितने क्राम का था वह सवाल भी आपका एक पॉइंट है कि एक लाग का सोना खड़ीता अगर मार्केट में अपने लोग एक लाग का सोना देखने जाएंगे तो कितना होगा वैडियो पता कर सकते हैं चलो मानलो for the sake of argument हमने एक लाग रुपे का सोन सोना खड़ीदा सोना खड़ीदा तो हमको इसने यूनिट परशेज रिशिप्ट दिया और यह बोली कि मैं ट्रेडिंग करूंगी और आपको एक लाग आप आपका जो एक लाग रुपया सोना है वह अठाइसों से बत्तिसों के बीच में बेचूंगी और 60% में अपने पा बेनिफिट वर्ड यूज कि हमारी कंपनी प्रॉफिट में बेनिफिट देती है और किसको लेकर यह चीज बोला उल्माओं को लेकर और उल्मा मतलब जैसे देखें कोई फूड आइटम आया मार्केट में तो उसको एफडिया अप्रूफ करता है तो यह हराम चीज लेके आ आपा जो है सही कर रही है मतलब इनकी लिए खुदा हो गई है जब आज जब पैसा देने की वारी आ रही है तो इसके पास सोना ही नहीं हां कुछ भी नहीं जमीन बेचके दिना पट रहा है हां ठीक है और इन फैक्ट यह तो भाग रही थी तब पुलिस ने पकड़ा इसको और डेफर मेशिन का कीस वगयर आपके ऊपर डाला है अश्रव ममझी के घर पे तो गुंडे चड़ा है तो मुझको भी फोन करकर करके लोग गालिया दे रहे थे मारनी की दंपी दे रहे थे अश्रव भाई को ना मुझको आपको अच्छा आपको भी बोल रहे ता है लेकि लोगों को मैंने रोका ता रुख गया जो शुकुरिया मनाते मेरा या आपके बिले के समारा पैसा बच गया वह तो अलहां दिल्ला आपने सही काम किया इंफेक्ट मैं खुद हीरा को ग्रूप में यह चीज का ही वो कर रहा था ठीक है मैंने इंफेक्ट लोगों को तभी भी बोला था कि भाई पैसा अपना अर्जिन प्रिट्र लाल के लिखा लो लेकिन लोग अनपार अज के देट में देखिए एक बात मैं आपको नॉर्मल में बताता हूँ तू शेर होल्डर वाला इसने हटाय कि माले में क्योंकि इसको बैलान शीट दिखाना पड़ता तो शेर से इसने मेंबर किया मेंबर से इसने योणीट परद किया यानी कि तुम युणिट परद य और यह बोला कि हम तुम शेर होला थोड़ी हो ये पर तो डीका सकते व्यूंड पर देखिए वांट युनिट पर थे आपको आवा मैंने इसको ट्रेडिंग करने के लिए दिया है यानि कि यह हो गई वहाँ पर ब्रोकर साथ टका यह ले रही है एक चालिस टका मुझे दे रही है ठीक है और बिजनेस का टो डेफिनेशन ही होता है लोग बनेफिट किया होता है तो जिसको नोंने कुछ फिलाया पिलाया कुछ पहना वड़ा दिया वो लोग साथ में हो गया जिसी ने तहकी क्रोड़ी की मैंने यह सवाल भी किया था कि अब तक के इतना बड़ा कारवार हो गया है लोग बोलते हैं कि उल्मा ताइद कर रहें पर हीडागोल के पास ने कभी भी किसी एक भी मुफ्ती से बाकाइदा अपने पुरे कारोबार की डेटेल बता करके फत्वा नहीं लिया है किसी के पास भी कारोबार की शकर उनको पता थी ना उनके पास इस तरह का इस इस ने बड़े कारोबार में प्रॉफिट का इतना बड़ा मार्जिन जो है ना वो मुम्किन नहीं है कि एक लाग पे तीन हजार मदलब तीन परसेंट मार्जिन सिर्फ इनको दे रही है जो इनके बदलब यूनिट पर्चेस कर रहे हैं और शे परसेंट शाइट परसेंट तक खुद चुछ रख रहे हैं कि मार्केट में जब कारोबार इतना बड़ा होता है तो इतना बड़ा मार्जिन प्रस पीद का नहीं होता अब तो बात की बात है लेकिन जो उल्मा को इसने दरा आया धंकाया जो उलमा हक परस्ते ठीक है है अब यहाँ आप से और एक सवल मैं आप से को एक चीज बताईए मुष्रिक के पीछे नमाज पढ़ा जा सकता ही कि जाइज है मुष्रिक जो शिर्क करता हो उसके पीछे नमाज जा सकती ना अब मुझे यहाँ पर दूसरा चीज यह बताई कि सुर्य बक्रा चैप्टर टू वस्टू से तू सेवेंटी नाइन में है जिसने सूद लिया या जिया या उसके अंदर किसी भी तरीके से मुलविश रहा तो उसमानों कि उसने अल्ला उसके रसूल से जंग कर दिया ठीक है जब तला कि वो रुजु नहीं करता यानि कि अल् पर्षित करते थे जो कसीदे गाते थे इनके पीशे नमाज हो सकती है एक हक परस्त मौलाना इसका क्या जवाब देंगे है बहुत होने नहीं होने का चांवलू कि इंकान के विज़ति होने से घी नहीं यहां पर तो देखिए इसने यहां पर चांदने के बावजूद है छि क्या बोलते हैं है किसीका माल जो जो ले लेते ना क्या बोलते हैं उसको एक पर टुमें उसके लिंच वोईड है मेरे जहन में कहानी भाट कि करना बोलते हैं नहीं जो सबका पैसा खाके बैठा हो तो अल्ला मालूम है वो जिम्मा अपने में भी नहीं लेता है कि किसी का कोई माल खाके बैठा हो अच्छा थोड़ा सा मैं कुछ पढ़ रहा था और ओन आगे आपका अच्छा अच्छा लाव के बास करता है जी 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 तो बाकी अगर आपको नाम है मेरा वॉंबे डुंगरी तो जानते हैं ना बॉंबे का तो उसके गुंडे अगर वापिस फोन करेंगे तो उसके बड़ा गुंडा मैं हूं तो बेविकर रही है और जहां तलग मेरा दॉलिक चाहता है तो पूरा हमको मालूम था और जाखिर भाई तो बोलते रहे गए कि यह पॉंजिस्की में लॉम में देखे बताता हूं इन फैक्ट यूडब्लू के जुलाय में वही पैसा जो कोटक महिंद्रा में कलेट किया था वही पैसा इन्वेस्टरों को आपसिटन किया गया यहां सब्साब्साबित हो जाता है कि यह पॉंजिस्की में अच्छा पता चल गया कि इसमें कहीं और पर आला हो तो पैसा बिल्कुल यह चीज तो यह और सीधा बोलेंगे कि भाई यह हराम था और जो उल्मा ने इसकी ताइट की उनको रुजू करना चाहिए अगर वो रुजू नहीं करते तो इनके पीछे नमाज नहीं होगी एक यह टॉपिक क्लिकलना चाहिए आप लोगों को जो उल्मा हक है ठीक है और मैं को एक सवाल आपसे और है जो इसने सूथ के पैसे से मजजिद बनाया अपनी मा बिल्किस के नाम पर ठीक है कितने लोगों का पैसा मारके तो किया वैसे मजजिद में नमाज होगी अगर में किसी ने गलत पैसा लगाया तो डिसे गलत पैसा लगाया है वह उसका जिम्मेदार है कि मालूप पड़ गया है कि भाई इसकी का पैसा है उसकी माका नाम है तो वह इसी मज़िद का क्या करना चीए तो अपनी चीज़ रही कि किसी नेकर हराम पैसा लगाया तो उसके लिए उन्हेकार होगा और इसका जो है एधराबाद में जैसे के हैधराबाद में नेतिरुपती में जो इसका मदर्सा चल रहा है कि वह मदर्सा कम आयाशी का अड़ा जादा है उसके बारे में मैं आपको डीप में बताऊंगा बाद में ठीक है तो आईसे मदर्से में अपने बच्चों को भीजना चीए गया है कि अगर आप जैसा बता रहें वैसा ही मामले तो वैसे देखतेंगे दर्से में बिल्कुल ठीक है जैसा कर लाशीक पर असल में मैं भी बहुत असर से में रिकॉर्डिंग करा रहा तब भी पाड़ी गौँ आपको चैनल पे लाइव बलूंगा मैं इंशाल्ला तो आप टीकर टीकर को गार की अलार थे जरूब नहां कि शलाएथ